सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके हमारा चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और उसके बाद बेल पे क्लिक कर दिजिए हमारा लाटेस वीडियो पहले पाने के लिए हाई दोस्तो हम इसी वीडियो के माध्यम से 5 स्टॉक निप्टी और बैंक निप्टी के बारे में उसका एंट्री, टार्गेट और स्टॉपलोस के बारे में जानने जा रहे हैं दोस्तो मैंने 24 स्टॉक इसी वीडियो पे प्रोगःट कर रहा हूं मैंने उसके लिए की रूल का वीडियो मेरा description section पे दिया है अगर आप वो रूल का वीडियो को नहीं देखे हो तो पहलो रूल का वीडियो को देख लिजिए अगर उसी रूल के वीडियो की इसाब से ये stock पे या nifty और bank nifty पे आपको trade करने के लिए entry आ रहा है तो अभी आप उसी दिन वो stock या nifty bank nifty पे ट्रेड कीजिए अगर किसी भी दिन रूल के वीडियो की इसाब से ट्रेड साटिस्पार नहीं कर रहा है तो आप उसी दिन वो stock पे या nifty और bank nifty पे ट्रेड मत कीजिए दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले मैंने आप लोगों को एक चीज़ बता दो अगर आप पहली बार मेरा वीडियो को देख रहे हो तो उसका नीचे एक लाल कलर का बटन है वो बटन के उपर क्लिक करके मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे कि मैंने रोजाना आपके लिए से वीडियो लेके आता रहता हूं तो चलिए दोस्तो हमको कल कॉमसा स्टॉक के उपर ट्रेड करना है और निप्टी और बैंक निप्टी का मुवमेंट कैसे रहेगा उसका एंट्री, टार्गेट और स्टॉक लॉस के बारे में जानते है पहला स्क्रिप्ट ये हमको एसे अन पेंट पे बाइंग करना है तो एक्विट और कास मार्केट पे 1501 पे आप बाइ कर सकते है कॉर्ण मार्केट प्राइस 1397.8 है स्टॉक लॉस 1391 पहला टार्गेट 1411 और सेकेंड टार्गेट 1421 रखना है अगर आप एसे अन पेंट क्या फ्यूचर मार्केट पे बाइ करना चाहते है 1397 पे बाइ कर सकते है इसकी कॉर्ण मार्केट प्राइस 1393.2 है स्टॉप लॉस 1387 पे रखना है पहला target 1407 और second target 1417 रखना है तो जाले दोस्तों अभी script 2 के बारे में जानते हैं ठीकि script 2 पे मैंने बज़ा जोटो पे sale के लिए बताया है तो equator cash market पे 2810 पे selling करना है current market price 2816.85 पे stop loss आपको 2830 पे रखना है पहला target 2790 और second target 2770 रखना है अगर आप budget future पे trade करना चाहते हैं 2810 पे आप sale कर सकते हैं current market price 2816 है stop loss आपको 2830 पे रखना है पहला target 2790 और second target 2770 पे रखना है तो चले दोस्तों अभी script 3 के बारे में जानते हैं देखे script 3 पे मैंने भारती अर्टेल पे buy के लिए बताया है तो equator cash market पे 314 पे आपको buying करना है इसकी current market price 313.85 पे stop loss आपको 311 पे रखना है पहला target आपका 317 पे रहेगा और second target 320 पे रहेगा अगर आप भारती अर्टेल का future market पे buy करना चाहते हैं 315 पे आप buy कर सकते हैं इसकी current market price 314.5 पे है stop loss आपको 312 पे रखना है पर स्क्रिप्ट के बारे में जानते हैं देखिए फोर स्क्रिप्ट पे मैंने BPCL पे buy के लिए बता है तो equator cash market पे 346 पे आपको buying करना है current market price 344.2 पे है stop loss आपको 343 पे रखना है target 349 और second target 350 पे रखना है अगर आप BPCL के आप future market पे trade करना चाहते है 349 पे आप buy कर सकते हैं इसकी current market price 345.2 है stop loss आपको 344 पे रखना है पहला target 350 और second target 353 पे रखना है तो चले हैं दोस्तों अभी script 5 के बारे में जानते हैं देखिए script 5 पे मैंने doctor ready पे buy के लिए बता है तो equator cash market पे 2600 पे बारे कर सकते है current market price 2639.5 है stop loss आपकी 2620 है पहला target 2675 और second target 2700 रखना है अगर आप doctor ready के future market पे buy करना चाहते हैं 2634 पे buying कर सकते हैं current market price 2630 और आपको stop loss 2610 पे रखना है पहला target 2665 और second target 2690 पे रखना है तो दोस्तों इथा 5 script के बारे मैंना लिसिस और ये 500 script के अंदर मैंने 4 script पे buy के लिए बताया है और एक script पे sell के लिए बताया है तो चले दोस्तों अभी nifty future और bank nifty future के बारे में जानते हैं nifty future का जो closing है 100809 पे हुआ है हमको अगर buying करना है 10000820 पे हम buy कर सकते हैं अगर आप 10000820 पे buy करते हैं आपको stop loss 100790 पे रखना है पहला target आपकी 100850 और second target 100880 रहेगा तो चले दोस्तों अभी bank nifty future के बारे में जानते हैं bank nifty future को मैंने sell के लिए बताया है इसका जो closing price है 26,928 है लगभग उसी price के आजबस आपको short selling करना है stop loss आपको 26,985 पे रखना है पहला target 26,850 और second target 26,800 रखना है तो दोस्तों इता निप्टी, bank nifty और 5 script के बारे में analysis जो आप proper risk management के साथ proper rule को follow करके आप सुंबार को trade कर सकते हैं अगर आप लोगं को मेरा वीडियो अच्छे लगा तो उसको like कीजे अगर आप पहली बार मेरा वीडियो को देख रहे हो तो मेरा चानेल को subscribe कर लिजे क्योंकि मैंने रोजाना आपके लिए इसे वीडियो लेके आता रहता हूँ विलाके लिए आप उस्तो जाहें बांदे मातरम